नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ, बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। राजा नंगा है और हम सबको नंगा करने पर उतारू है। यह जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, यह तस्वीर सिर्फ मध्य प्रदेश के सीधी इलाके के एक थाने भर की नहीं है। दरअसल यह हमारे लोकतंत्र की तस्वीर है। यह हाल हमारे लोकतंत्र का है। लोग को जो अधिकार मिले हैं, जो सुरक्षा मिली, जो बराबरी मिली, जो कानून के सामने सभी नागरिकों को एक सा हक मिला, वह सब उतारने पर उतारू है सरकारें, चाहे वो केंद्र की सरकार हो या राज्य सरकार या फिर तमाम सरकारी मशीनरी। अब मिसाल के तौर पे देखिए, मामला सिर्फ Aakar Patel के विदेश में जाकर भाषण देने भर का नहीं है और ना ही सिर्फ उनको रोकने के लिए उतरी पूरी बेहियाई के साथ सरकारी मशीनरी का। मामला इससे बड़ा है। लेकिन Aakar Patel, जो एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया के पूर्व प्रमुख रह चुके, जाने माने ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, पत्रकार हैं, वह लंबे समय से मोदी सरकार की मेहरबानियों का शिकार रहे हैं। उन्हें विदेश में एक लेक्चर देने जाना था और इसके लिए उन्होंने पूरी प्रक्रिया अपनाई। उनका पासपोर्ट, क्योंकि ईडी की मेहरबानी लंबे समय से है, सीबीआई की मेहरबानी लंबे समय से है, उनका पासपोर्ट जब्त था। उन्होंने बाकायदा अदालत में जाकर अपील की कि उन्हें पासपोर्ट वापस दिया जाए क्योंकि उन्हें इस इस तारीख को विदेश जाना है। अदालत ने पासपोर्ट वापस दिलवा दिया। फिर हवाई अड्डे, बेंगलोर हवाई अड्डे पर उन्हें रोक लिया गया और कहा कि सीबीआई का लुकआउट नोटिस है। फिर वह अदालत पहुंचे। इसके बाद उन्होंने दरवाजा खटखटाया दिल्ली की अदालत का और दिल्ली की अदालत ने कहा कि जिस तरह से उन्हें रोका गया, जिस तरह से सीबीआई का जो लुकआउट नोटिस जारी किया गया, वह सरासर गलत है। अदालत यही नहीं रुकी, उसने कहा कि सीबीआई को माफी मांगनी चाहिए। Aakar Patel और तमाम लोगों को लगा कि मामला सुलट गया, अब वह वापस जा सकते हैं। उन्होंने तुरंत ही रात का दोबारा टिकट बुक किया, लेकिन फिर उन्हें रोक दिया गया और बताया गया कि सीबीआई ने अपना लुकआउट नोटिस वापस नहीं लिया है। वह फिर अदालत गए हैं और वहां उन्होंने अपील की है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मामला बनाया जाए। इसका जिक्र इसलिए जरूरी है क्योंकि इस मामले से एक अंदाजा लगता है कि हम बतौर भारत banana republic बनने से कितने दूर हैं। banana republic यानी जहां पूरी तरह से अराजकता होती है, सत्ता नंगी होती है, वह कुछ भी कर सकती है, उसके ऊपर कोई जवाबदेही नहीं होती। जो पैसे वाले होते हैं, जो ताकतवर होते हैं, जिनका शासन होता है, वह सब कुछ पूरी बेशर्मी के साथ करने के लिए आजाद होते हैं। यूं कहिए banana republic यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो क्या भारत बनने जा रहा है या बनने की प्रक्रिया में है banana republic? आइए चलते हैं मध्य प्रदेश की ओर, क्योंकि मध्य प्रदेश से जो तस्वीर आई उसने आपको, हमको, सबको झकझोर के रख दिया है। यहाँ पर हमने देखा कि किस तरह से मध्य प्रदेश के सीधी के एक थाने में कुछ पुरुषों को अर्धनंग करके उनकी परेड कराई जा रही है। उन्हें लॉकअप में अंदर रखा गया। 18 घंटे से अधिक समय उन्होंने इसी अवस्था में बिताए। वजह कि जो लोग गिरफ्तार किए गए वे सत्ता को चुनौती दे रहे थे, बहुत बड़ा खौफ था। उनमें से दो लोग पत्रकार थे। हम बात करेंगे यहाँ पर पत्रकार कनिष्क तिवारी जी से, लेकिन उससे बड़ा सवाल यह जो तस्वीर पूछ रही है, सवाल सिर्फ एक पत्रकार को या सोशल एक्टिविस्ट को इस तरह से अंडरवेयर में घुमाने रखने का नहीं है। सवाल यह है कि यह जो पुलिस प्रशासन, यह जो पूरा तंत्र है, यह किसी भारतीय नागरिक के साथ सरेआम इस तरह का सुलूक कैसे कर सकता है। NewsClick में आपका बहुत बहुत स्वागत है कनिष्क जी। और जिस तरह से आप लोगों ने एक आवाज़ भी उठाई, खासतौर से आपने, जिस तरह से दबाव बना, जिस तरह से आप लोगों के कपड़े उतार कर फोटो खींची गई और उसके बाद आपके खिलाफ दुष्प्रचार किया गया, लेकिन आप मजबूती से खड़े रहे। हम आपसे जानना ये चाहते हैं कि यह जो पूरा मामला हुआ है मध्य प्रदेश में, क्या इससे पहले भी पत्रकारों पर और ख़ास तौर से जो छोटे चैनल चलते हैं उनके ऊपर और उनके पत्रकारों पर इस तरह का दबाव बनता रहा है?
जी बिल्कुल, आपको बता दूं कि मैं मेन स्ट्रीम मीडिया और एक यूट्यूबर जो है, जो आजकल अमूमन जो पक्ष में खबरें चलाते हैं उन्हें तो एक अच्छे पत्रकार का दर्जा दिया जाता है, और जो खिलाफ में खबरें छापना शुरू कर देते हैं, दिखाना शुरू करना शुरू कर देते हैं, एक्सपोज करते हैं, तो उन्हें फर्जी पत्रकार का तमगा दे दिया जाता है। हालांकि पत्रकार का कोई, मुझे नहीं लगता कि प्रमाणीकरण पुलिस करे या फिर कोई सरकारें प्रमाण करेंगी कि कौन पत्रकार है कौन नहीं है, जबकि हमें पत्रकार की हद मालूम है कि एक हद में रह के जमीनी मुद्दे कैसे उठाए जाते हैं, कैसे समाज तक उन बातों को पहुंचाया जाता है जो बेहद जरूरी है कि हम जिसे वोट कर रहे हैं उसके भी जो कार्य क्रियाकलाप है उसके बारे में जानने का जनता को भी अधिकार है, उन सरकारों को भी अधिकार है जो दिन रात गुणगान करते हैं कि हम लोगों की बेहतरी के लिए काम करते हैं। तो हम जैसे लोग जो छोटे पत्रकार होते हैं ना, क्योंकि हमें बड़ा स्थान बड़े चैनलों में नहीं मिलता है। हमारे न्यूज़ चैनल जो बड़े हैं, क्योंकि मैं बीते न्यूज़ नेशन में बतौर स्ट्रिंगर था सीधी का, और बहुत सारी ऐसी खबरें होती हैं जो बड़ी खबरें होती हैं, उनके पास इतना खबरों में टाइम भी नहीं होता कि सीधी जैसी छोटी जगह की खबरों में, क्योंकि टीआरपी भी नहीं आएगी मैम। और मैं जानता हूं कि वो मुद्दा पूरी तरह से जब जनता के बीच जाएगा तभी उसका कुछ इम्पैक्ट बनेगा, कुछ खबरों में असर होगा और किसी को फायदा पहुंचेगा। तो इस वजह से ये जो यूट्यूब है और पोर्टल है, इसके पत्रकारों को लगातार हमेशा निशाने में लिया जाता है। कोई ये पहली बार मैं नहीं हूँ, आए दिन आप सोशल मीडिया में देखोगे। ठीक है, इस बार मीडिया एकजुट हुआ क्योंकि एक पत्रकार के सम्मान की बात थी, क्योंकि मुझे लगता है कि मीडिया का एकजुट होना कहीं ना कहीं हमें उस जगह पर पहुंचाएगा जब ये बातें तय की जाएंगी कि आखिर हम हैं कौन। जो आइडेंटिटी।
दो चीजें दो चीजें जी, दो चीजें मैं जो आपसे जानना चाहती हूँ, क्योंकि ये घटना आ, हम अपने दर्शकों को भी आ, बताना चाहते हैं जो उनको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा है कि आप वहां पर गए थे, एक विरोध प्रदर्शन चल रहा था, उस विरोध प्रदर्शन की खबर करने आप वहां गए थे। उसके बाद जितने लोग थे सबको पकड़ के उन्होंने थाने में रखा। जैसा कि हमें पता है कि तकरीबन 24 घंटे या 18 घंटे से ऊपर आप लोग थाने में रहे, आप लोगों के सारे कपड़े हटा दिए गए थे और उसके साथ फोटो भी खींची गई। यह फोटो जो खींची गई, जो फोटो वायरल हुई, यह फोटो किसने खींची थी? और इसके बाद जो एसएचओ ने कहा, जिसको आप वीडियो भी तमाम लोगों के पास है, कि हमने इसलिए उनके कपड़े हटा दिए, इसलिए अंडरवेयर में उनको रखा ताकि वो कहीं वो फांसी ना लगा लें।
जी बिल्कुल, ये एक बेहद हास्यास्पद बात है और एक गंभीर और विषय पर यदि बात करते करते एसएचओ के द्वारा ऐसा बयान जारी किया गया है तो निश्चित तौर पर मैं मानता हूं कि ये एक कहीं ना कहीं दमनकारी और बेहद कहा जाए कि क्रूर रवैया था एक उस फोर्थ पिलर के लिए, उस एक आम आदमी के लिए, जिस आम आदमी के लिए ये होता है कि पुलिस सुरक्षार्थ होती है, रक्षार्थ होती है, जो रक्षक की बात होती है वो भक्षक जैसा उनका बयान आया है। ठीक है, मगर मैं उन हालातों के बारे में बताता हूं कि ये कैसे हालात बने और कहाँ पे ये फोटो खींची गई और किसने ये फोटो खींची और फिर क्या हुआ था, मैं आपको बताता हूँ। जब हम लोगों को देर रात लगभग साढ़े आठ नौ बजे के करीब अंदर भीड़ के साथ घुसेड़ा गया, पर्टिकुलर मुझे टारगेट किया गया क्योंकि बीते दस दिन पहले ये मैंने एक खबर चलाई थी कि थाना बना महखाना, सिटी कोतवाली थाना बना महखाना, क्योंकि उनके परिसर में शराब की बोतलें और कोरेक्स की बोतलें पड़ी थी। तो मैंने ये सवाल खड़ा किया था कि एक और भारत के प्रधानमंत्री स्वच्छ भारत की बात करते हैं और उन्हीं के परिसर में जब खुलेआम इस तरह गंदगी पसरी है तो हम कैसे माने कि वो एक सही संदेश दे रहे हैं और जनता से सही बातें हो रही हैं? क्या जनता मतलब जनता तक उनके आदेश जाते हैं या फिर खुद भी जो उनके अधीनस्थ अधिकारी कर्मचारी है उनको, उनके लिए भी प्रधानमंत्री जी के आदेश होते हैं? इस तरीके से खबर भी चलाई थी। तो इसको काफी उन्होंने इशू बनाया थाना प्रभारी ने, एसएचओ ने। और जब मेरे साथ वो मारपीट करने लगे, आपको मैं बता दूं कि उस समय का जो भी वक्त था वो मैं मंजर याद करता हूं तो अमूमन मैं भावुक हो जाता हूं। मुझे दुख लगता है कि शायद मैं गरीबों की आवाज नहीं उठाता, शायद मैं सच की बात नहीं कहता तो मेरी हालात यहाँ नहीं होते, मेरे परिवार को सफर नहीं करना पड़ता, मेरे बच्ची को नहीं पूछना पड़ता कि आपकी तस्वीर ये कैसी तस्वीर है, जिसको मैं जब वो पूछती है तो मुझे बड़ा दुख होता है। हालांकि फिर मेरे साथ जब मारपीट हुई और जुलूस निकाला गया तो उस दौर पे ये कहा जा रहा था कि तुम पत्रकार हो, तुम विधायक और पुलिस के खिलाफ खबर नहीं चलाओगे, और यदि चलाओगे तो आज तो थाने के अंदर जुलूस निकाला गया है, कल तुम्हारा पूरे शहर में इसी तरीके से जुलूस निकाला जाएगा।
जो सवाल सीधी से उठा है वह पूरे मीडिया पर तारी है। बहुत बड़ा सवाल है कि किस तरह से मीडिया में निष्पक्ष रिपोर्टिंग की जा सके बिना किसी खौफ के। इसकी एक कड़ी न्यूज़ लॉन्ड्री से जुड़ती है, जिसमें देखा कि हेट मॉन्गरिंग के खिलाफ जो रिपोर्टिंग है उसे किस तरह से निशाने पे लिया जाता है, या फिर बलिया में जो हमारे सामने आया कि पत्रकारों को गिरफ्तार करके अंदर डाला गया। लेकिन इसकी जो बहुत अहम कड़ी है वह कश्मीर से जुड़ती है। कश्मीर में 5 अगस्त 2019 जब से आर्टिकल 370 हटाया गया, तब से लेकर अभी तक 35 से अधिक पत्रकारों को पुलिस और सुरक्षा एजेंसियों ने अपने निशाने पे लिया। और यह जो आंकड़ा है, यह आंकड़ा उससे ज्यादा हो सकता है क्योंकि लगातार उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। 35 का आंकड़ा हमारे और आप तक पहुंचा है न्यूयॉर्क की ह्यूमन राइट्स वॉच संस्था के जरिए। इसमें कश्मीर वाला जो वेबसाइट है उसके पत्रकार फहाद शाह, उसके ट्रेनी रिपोर्टर सज्जाद गुल, मसरत जारा जो बहुत एक मुकम्मल फोटो जर्नलिस्ट हैं, गौहर गिलानी, इस तरह के अनगिनत नौजवान पत्रकार भी शामिल हैं जिन्होंने अपनी रिपोर्ट या फोटो की वजह से नेशनल इंटरनेशनल ख्याति हासिल की। कश्मीर प्रेस क्लब जो श्रीनगर में चलता है वह बंद कर दिया गया। यह सारी जो नाम हैं इन्हें हमें ज़रूर तब याद करना चाहिए जब हम मीडिया पर हमले की बात करते हैं। इसी के साथ साथ एक और अहम नाम सद्दीक कप्पन का है। क्या उसे हम और आप भूल सकते हैं, जो 5 अक्टूबर 2020 से जेल में बंद हैं और उन पर आरोप सिर्फ इतना है कि हाथरस में जो दलित बेटी के साथ बलात्कार हुआ था उसकी वह रिपोर्टिंग करने जा रहे थे। आज तक वह जेल में बंद हैं। यह कड़ी जो पत्रकारों पर हमले की है, यह बहुत बड़ी है। यह सोचना बहुत ज़रूरी है कि एक तरफ जहां पत्रकारों, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट के ऊपर हमला हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ पूरे देश में जो माहौल बना है, नफरत का माहौल, नफरत के एजेंट जो खुले छूट रहे हैं, इन सब के बीच कोई कनेक्शन है क्या? अब देखिए, जिस तरह से बलात्कार और हत्या के आरोपी डेरा सच्चा के जो राम रहीम हैं, उनके बारे में हाई कोर्ट यह कहता है कि यह हार्डकोर क्रिमिनल नहीं है, इसलिए इनको जिस तरह से फरलो दिया गया उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एक तरफ हाई कोर्ट यह कह रहा है और वहीं हमें दूसरी तरफ दिखाई दे रहा है कि जिस तरह से पूरा का पूरा माहौल बनाया जा रहा है हमारे आपके आसपास कि कोई भी व्यक्ति खुलेआम कभी मीट की दुकानें बंद कराने पर उतारू हो जाता है, कभी सीधे-सीधे मंचों से मुस्लिम महिलाओं के खिलाफ भीषण आपत्तिजनक बातें कहता रहता है और उसके ऊपर कोई कार्रवाई कहीं नहीं होती। पूरे देश में जिस तरह से जो नफरती एजेंट हर जगह निकल निकल कर बाहर आ रहे हैं, इनका खौफ कितना भारी है, इसकी मिसाल अनगिनत वीडियो कर रहे हैं जो आप तक और हम तक व्हाट्सएप के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए पहुंच रहे हैं। आपको इस समय जो स्क्रीन पर वीडियो दिखाई दे रहा है, इसकी आवाज हम आप तक नहीं पहुंचाना चाहते हैं। हम नहीं चाहते हैं कि आप सुने कि यह भगवा कपड़ा पहने जो हिंदू आदमी है, जो घनघोर अपराध कर रहा है, पुलिसकर्मियों के सामने ऐलान कर रहा है कि वह मुस्लिम महिलाओं का अपहरण करके सबके सामने उसका बलात्कार करना चाहता है। यह घटना उत्तर प्रदेश में होती है, सरेआम होती है और सारे लोग जो आगे हुजूम की तौर पे खड़े हैं, जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, वह जय श्री राम का नारा लगाते हैं। मेरा सवाल आपसे, अपने से और अपने समाज से यह है कि क्या हम चाहते हैं एक ऐसी उन्मादी भीड़ में इन तमाम नौजवानों का तब्दील होना जो सामूहिक तौर पर एक स्त्री के बलात्कार को एंजॉय करे? यह वीडियो उत्तर प्रदेश का था और इस समय जो आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, यह गुजरात का वीडियो है। यहाँ बजरंग दल का एक आयोजन होता है जहां पर करीब 5000 त्रिशूल बांटे जाते हैं और इसके बाद यह शख्स जो बजरंग दल का नेता है, जो प्रवीण तोगड़िया की जयकार लगा रहा है, वह जो बोलता है वह हमें, आपको और भारत को खतरे में डालने वाला है। तमाम महिलाओं के खिलाफ अभद्र भाषा का प्रयोग करते हुए यह व्यक्ति आजाद घूम रहा है। यह खुलेआम कहता है कि मुस्लिम महिलाओं को किस तरह से शोषण का शिकार हिंदुओं को बनाना चाहिए और इसके लिए वह राम का नाम लेता है। अब आप देखिए कि राम के नाम को किस तरह से बलात्कारी उन्माद में तब्दील करने के लिए ये लोग उतारू हैं। यही हाल कर्नाटक में है। एक तरफ जब हमें और आपको यह दिखाई दे रहा है कि इस तरह के नफरती एजेंट पूरे देश में धीरे-धीरे उन्माद फैला रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ जमीन पर जो हकीकत है, जो हमारी आपकी जिंदगी से जुड़ा हुआ है, वह सच क्या है, उस सच से लगातार यह नफरती एजेंट हमारा और आपका ध्यान हटाना चाहते हैं। जमीन पर क्या हो रहा है, इसके लिए यह वीडियो देखिए। यह भी आया मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश के नीमच जनपद में मानसा तहसील में कृषि उपज मंडी में एक किसान जिसने पैदा किया 4.5 कुंटल लहसुन और उसकी बिक्री हुई, आप पर्ची रसीद देख सकते हैं, चार सौ अट्ठावन रुपए। पर्ची में सारे डिटेल्स हैं। अब आप देखिए कि यह हाल है और यह किसान इस तरह से गुस्से में आता है कि वह बुलाता है नगाड़े वाले को और अपनी बर्बादी पर नाच करता है। हम और आप जानते हैं कि इस समय हमारे आपके घरों में जो सब्जियां आ रही हैं और ख़ास तौर से जो नींबू है वह किस तरह से 300 से 400 रुपए किलो हो गया है। इसकी वजह पेट्रोल और डीजल है। और इस बात में तो निश्चित तौर पर मोदी सरकार को बधाई बनती ही है कि उसने जो एलपीजी है उसे भारत में इतना महंगा कर दिया है कि हम दुनिया में नंबर वन हो गए हैं। पूरी दुनिया में एलपीजी इतनी महंगी कहीं नहीं है। पेट्रोल में भी हमारा नंबर दुनिया में तीसरा है। इसी तरह से डीजल में, यानी हमारे आपके जीने के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं वह लगातार महंगी होती जा रही हैं। यानी तस्वीर बहुत साफ है। एक तरफ आम भारतीय नागरिक का जिंदा रहना मुहाल होता जा रहा है और वहीं दूसरी तरफ जो नफरती एजेंट हैं वह कॉरपोरेट लूट के लिए रास्ता आसान कर रहे हैं। पूरी नौजवान पीढ़ी को एक उन्मादी ब्रिगेड में तब्दील करने पर लगे हुए हैं। यह जो देश के खिलाफ षड्यंत्र चल रहा है, इसे देखते हुए नूर नरवी का एक शेर आपसे साझा करती हूँ। जुल्म सहकर जो उफ नहीं करते, उनके दिल भी अजीब होते हैं। शुक्रिया।